जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज है पितृ अमावस्या। इस अमावस्या में हम पितरों के निमित्त जो भी दान, पुण्य, ब्राह्मण भोजन, मंत्र साधना करते हैं, उससे हमारे पितृ संतुष्ट होकर के हमें विशेष आशीर्वाद प्रदान करते हैं। आज की अमावस्या अन्य अमावस्याओं से बहुत कीमती है। आइए पहले आज का पंचांग देखें। 25 सितंबर सन 2022, दिन रविवार, आश्विन मास, कृष्ण पक्ष, संवत दो हज़ार उनासी, तिथि अमावस्या, नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी, राहु काल साढ़े चार से छह, दिशा शूल पश्चिम दिशा। भगवती जगजननी की कृपा भी कल से प्राप्त हो जाएगी। कल प्रथम नवरात्र है, शारदीय नवरात्र है और बहुत अच्छे से घट स्थापना वगैरह कर लेना। उसकी संपूर्ण विधि हमने नवरात्र विशेषांक बनाया है, वहाँ से आप पढ़ करके सारी चीज़ें नोट कर लेना और सामग्री आज सारी खरीद लेना। अब हम आते हैं अमावस्या पर। जाने अनजाने में हो सकता है आपने पहले श्राद्ध ढंग से ना किए हो, लेकिन आज बहुत अच्छे से करना। अगर आप कुछ भी नहीं करना जानते हैं तो जो हमने बताया था कि हर साल जो पंद्रह दिन ये पितृ के आते हैं, पितृपक्ष के, इसमें एक लोटा जल, उसमें मीठा मिला करके, काले तिल मिला करके दक्षिण दिशा में ओम पितृदेवताभ्यो नमः बोल करके पितरों के निमित्त दे देना। और यदि आप अच्छे से ब्राह्मण भोजन वगैरह आज के दिन करा देते हैं तो बहुत अच्छी बात है। जिन पूर्वजों की आपको मृत्यु तिथि याद ना हो या जो दाग तिथि होती है याद ना हो, तो आज सर्व पितृ अमावस्या है। उन सब के नाम से आप क्या करना, गाय को चारा डालना, पक्षियों को दाना डालना, उन सब के निमित्त आज आप ब्राह्मण भोजन भी करा सकते हैं। गायत्री या ब्रह्म गायत्री, यानी कि गायत्री ब्रह्म गायत्री या पितृ गायत्री मंत्र की पाँच ग्यारह माला आज के दिन करना बड़ा शुभ होता है। जितना भी आप करोगे और वही जो भी आप करो संकल्प मानसिक कि जो भी मैंने आज जप यज्ञ किया है या दान किया है वो सब मेरे पितरों को जाकर के प्राप्त होवे। समय समय पर ऐसे अनेकों उदाहरण हैं कि जिस घर में पितरों का आशीर्वाद बरसता है उस घर में खुशहाली रहती है।
जिस घर में पितृ असंतुष्ट रहते हैं, रुष्ट रहते हैं, उस घर में हमने कल भी बताया था, तुलसी कुम्भलाती है, पशु दूध नहीं देते हैं, फसल खेती में वो बात नहीं आ पाती है, परिवार में रुग्णता, आरोग्यता प्राप्त नहीं हो पाती, रुग्णता बनी रहती है, रोग उस घर को घेरे रहते हैं। और बहुत लोग कुछ भी कहें, सब अंधविश्वास है, ये है, वो है, तो देखो साहब, अपने धर्म की सब बात मानते हैं, अपने धर्म को सब अच्छा बताते हैं, इसलिए आप किसी को बुरा ना कहें, लेकिन अपने धर्म में, अपने शास्त्रों में, अपने ऋषियों ने जो बताया है उस पर तो विश्वास करिए आप। आजकल के लुंज पुंज कोई भी व्यक्ति आकर के कुछ भी हमें कह दे, हम उसकी बात मानने को तैयार हैं, लेकिन जो वेद व्यास जी कह गए, हमारे ऋषि मुनि कह गए, उसको आप मानने को तैयार नहीं है। इसलिए उनकी वाणी में सत्यता है, उस बात को ध्यान में रखते हुए आज का गायत्री मंत्र का जप कर लेना, किसी भी मंत्र का जो पितृ गायत्री आदि होती है उसका जप कर सकते हैं, यज्ञ कर सकते हैं, पूजन कर सकते हैं, पितरों के निमित्त गरीबों में फल बांट सकते हैं। आज अमावस्या है, खीर भी पितरों को अर्पण कर सकते हैं और पितरों के नाम से खीर भी बांटी जा सकती है। सफ़ेद मिठाई पितरों के नाम से बांटना भी बहुत अच्छा रहता है। चींटियों को मीठा आटा डालना भी आज के दिन बहुत अच्छा रहता है। काग पक्षी को मीठी रोटी खिलाना, श्राद्ध की रोटी खिलाना बहुत अच्छा रहता है। पंच बलि आज के दिन भी की जाएगी, जिसमें हमने पहले भी बताया था, आपके यहाँ कच्चा भोजन बनता है या पक्का बनता है वो आप देख लें, पांच परोसे अलग-अलग निकाले जाते हैं, जिसमें एक काग का होता है, कौवे का होता है, कुत्ते का होता है, गाय का होता है, पीपली का, चींटी का होता है और देवे का देव का होता है। देवादि बलि इन पांचों को पहले निकाल करके जल घुमावें, कुत्ते को कुत्ते का देवें, गाय का देवें, काग का देवें, चींटी का देवें, देवताओं का देवें। ये सारा देने के उपरांत फिर ब्राह्मण के चरण धुला करके ब्राह्मण को भोजन कराया जाता है। और ध्यान रखें, जब ब्राह्मण भोजन करे तो उससे अधिक वार्तालाप न करें। हवा के रूप में ब्राह्मण के संग पितृ आते हैं और वो ब्राह्मण के माध्यम से उस भोज को ग्रहण कर करके संतुष्ट और तृप्त होकर के अपने पितृलोक में चले जाते हैं, आपको आशीर्वाद दे करके। अब आप कहेंगे खा तो ब्राह्मण जी रहे हैं, वो कैसे पेट भरें? अरे साहब, हमारे बैंक अकाउंट में कोई भी पैसा डाल दे, आएगा कहाँ? आएगा तो हमारे पास ना।
कपड़ा दर्जी सिलता है, लेकिन पहनता कौन है उसे? आप पहनते हो ना। सिला किसने, पहना किसने? दूध गाय भैंस ने दिया, निकाला किसी ने और पिया किसने? आपने। तो ऐसे तो बहुत एग्जाम्पल हैं। ऐसा नहीं है अगर ब्राह्मण भोजन करते हैं तो वो पितरों को ही पहुंचता। सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर, कई प्रकार के शरीर होते हैं, वो अपने हिसाब से उस भोज्य को ग्रहण करते हैं। जो आपके पूर्वजों को भोजन पसंद है, भोजन में खासतौर से मिष्ठान आदि, वो ही भोजन बनना चाहिए। समझ गए आप? जैसे कोई विशेष सब्जी, विशेष दाल, विशेष मिष्ठान, विशेष फल, तो वो दोगे तो और भी वो संतुष्ट होते हैं। जैसे किसी के पूर्वजों को केला बहुत पसंद है, आ, कोई ऐसा सब्जी पसंद है, बनाइए उनके नाम से बहुत अच्छे से, है ना। अब इससे आगे आगे भी बहुत लोगों का दिमाग चल रहा होगा, लेकिन तरीके से, सौम्यता के साथ, गरिमा के साथ, है ना। तो बहुत अच्छा दिन है, बस आज मौका ना गंवाइएगा, जितना आपसे बन पड़े करिएगा। आइए समय चला आज की ध्यान साधना का, जुड़ते हैं जगजननी माँ भगवती से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुसुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधको, कल प्रथम नवरात्र है और दुर्गा सप्तशती की बुक ले आना, ग्रंथ ले आना, और जैसे आज बाजार से एक नारियल खरीद लेना, आज रात्रि में ही जौ जो है वो पानी में भिगो देना और कल उसे रेत में या मिट्टी में उसमें थोड़ा सा बीच में ऐसे गूंथ करके, या जैसे आटे में नमक, पहले नीचे रेती डाल देना, फिर उसके ऊपर अच्छे से बो लेना। अखंड जो जलाना चाहें तो वो आपकी इच्छा है। और बाकी सारी चीज़ें हमने नवरात्र विशेषांक में बताई हैं, वहाँ से सुन लें, देख करके करने का प्रयास करें। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
इस कार्यक्रम में सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि पूजा सब लोग मिल के कर रहे हैं, सब अपने अपने जगह में। घर में भी पूजा होती है तो प्रधान लोग पूजा करते हैं, बाकी लोग उसमें सम्मिलित नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो व्यवस्था है वो सबसे अच्छा लगा। मैंने नागपुर शिविर अटेंड किया था, उसके बाद यहाँ भी आया, इसी चीज़ को देखते हुए कि अच्छा लगा। और पंद्रह दिन हो गया लगभग नागपुर शिविर करते हुए, उसके बाद मानसिक शांति बहुत मिल रही है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। समस्याएं तो ज़िंदगी में रहेंगी ही, लेकिन उसे कैसे जूझा जाए इसकी शक्ति अंदर से महसूस हो रही है कि अब हम कैपेबल हैं उसको फेस करने के लिए।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।